आज की रेसिपी यह हमारी मुरादाबाद बिरियानी देखें कैसे बनाते हैं यह हमने पते ली रखा है उसमें तेल डालना है फिर उसमें क्या क्या एट करना है यह हमने एक बड़ा प्याज लिया है जीरा है तेज पत्ता है केंские पूर लिया है और चार पांच लॉंग लिया है और चार इलाइची और काली मिरीच आज़ दस लिया है और इसे अभी देखे हम क्या करें पहले प्यास डाड़े में इसे हमें लाल करना है और यह जो मसाला है खड़ा मसाला इसमें एक करना है आज की हमारे रैस्वेटी है मुगादाबाद बिल्यानी देखें कैसे बनाते हैं इसे लाल करना है दाल होने के बाद इसे हमें चावल डालना है यह देखें हमारी प्यास लाल हो चुकी है अब हमें इसमें चावल एक करना है इसे चावल एक किया है इसे चावल एक करना है इसे चलाना है आपी हम नहीं पानी डाल नहीं हमें इसमें नमक एक करना है दो चम्मस डालना है नमक इसे हमें पंग्रा से इसमें पकाना है यह हमारा चिकन है इसमें प्याज एक करना है इसे उबालना है और इसमें अध्रक बस्तुन का पेश्ट डालना है यह नमक इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है आज की रैसे पीए हमारी गादा बाद दिरियानी देखें आज कैसे बनाती है इसे उबालना है इसके बाद इसका मसाला हमें कैयार करना है इसे उबालना है हमें चिकन को पंदरा से बीस दिना है यह प्लाव हमारा तयार हो चुका है इसमें कलर एड करना है यह चिकन जो रखा था हम बनने के लिए यह तयार हो चुका है अब हमें मसाला तयार करना है यह अभी चिकन का मसाला हमें तयार करना है इसमें तेल एड करना है दो चम्मच अभी हमें इसमें प्याज एज करना है यह मसाला हमें डालना है थोड़ा सा गरम मसाला दो चम्मस मुची पॉडर्ट एक चम्मस धनिया पॉडर्ट एक मिडियन साइज का तमाटर और हमें रेडी में चिकन मसाला है यह भी एक करना है मसाली में यह हमारा प्याज जो है लाल हो चुका है मेर्जू मसाला है जरम मसाला वह एक करना है जैसे कि मसाले में थोड़ा पानी डालना है इसे पताना है मसाला और इसमें टमाटर एक करना है कि दो पताना है जैसे कि मसाला तयार हो चुका है लेखें टेल पूर अपर आयोक है अ अन," уб numaAL दूसे हमें मिक्स करना है आज की रेसेपी हो हमारी अम्रादावाद बिर्यानी पकाना है यह देखें हमारा साधन तयार हो चुका है इसमें हमें थोड़ा सा कोजली रेक करना है है आज की रेसेपी है हमारी अम्रादावाद बिर्यानी तो यह देखें मारे बिर्यानी रेडी हो चुकी है मुरादा बात बिर्यानी देखें तकी शांदाल मज़गाल दिखाई दे रहे हैं यह हमारी नुरादवाद किरियानी है अगर हम पसंद आए हमारी रेसेपी डाइक करें शेयर करें थेंक यू